श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। मैं पायल सैनी अपने YouTube channel आज के उपाय में आपका स्वागत करती हूँ। पितृ मोक्ष शिव महापुराण में बताया गया है, हिंदू धर्म में श्राद्ध पक्ष का बहुत ही अत्यधिक महत्व होता है। इसे पितृपक्ष भी कहा जाता है। यह समय हमारे पितरों को समर्पित होता है। श्राद्ध पक्ष 16 दिन के होते हैं। इन 16 दिनों में अपने पितरों को याद कर उनकी मृत्यु तिथि पर तर्पण और पिंडदान आदि कर्म किए जाते हैं। ऐसा करने से हमारे पितरों को मोक्ष मिलता है, उनकी आत्मा को शांति मिलती है और वे प्रसन्न होते हैं। पितृपक्ष में लोग अपने पूर्वजों को का श्राद्ध करते हैं, उनकी आत्मा की शांति के लिए यज्ञ अनुष्ठान भी करते हैं। यज्ञ के बाद अपने पितरों का जल और अन्न का भाग कौवे, गाय और कुत्ते के द्वारा करवाते हैं। श्राद्ध के दौरान तर्पण के बाद इन तीनों को भोजन कराया जाता है। श्राद्ध में इन तीनों को भोजन कराने से हमारे पितरों को तृप्ति मिलती है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे श्राद्ध पक्ष में गाय को खाना क्यों खिलाया जाता है, श्राद्ध पक्ष में गाय को खाना खिलाने से आपको कौन से फल की प्राप्ति होती है, श्राद्ध पक्ष में गाय को भोजन कराना क्यों जरूरी बताया गया है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, गाय को गयासुर का वर है कि श्राद्ध पक्ष में वो गाय के मुख में निवास करेंगे, यानी श्राद्ध पक्ष के 16 दिनों तक गाय के मुख में गया क्षेत्र का फल निवास करता है। मतलब जो गया जी ना जा पाए, जो श्राद्ध ना कर पाए, जो पिंडदान ना कर पाए, यदि वो श्राद्ध पक्ष में गाय को एक रोटी भी खिला देते हैं तो उस व्यक्ति को गया जी में किए गए पिंडदान का पुण्य फल मिल जाता है। 16 दिन तक गाय के मुख में गया जी के क्षेत्र का पिंड का फल रहता है। दोस्तों, ध्यान रखें, जब भी आप श्राद्ध पक्ष में गाय को रोटी प्रदान कर रहे हैं तो गाय का मुख दक्षिण दिशा की ओर करके गाय को रोटी खिलाना चाहिए। यह दिशा हमारे पितरों की होती है। यदि इस दिशा में हम गाय को रोटी खिलाते हैं तो वो सीधे हमारे पितरों को प्राप्त होती है। ध्यान रखें, जब भी आप गाय को रोटी या पूड़ी जो भी खिला रहे हैं वो आपको दो खिलाना चाहिए। यदि पूड़ी खिला रहे हैं तो आप गाय को दो पूड़ी खिलाएं, यदि आप रोटी खिला रहे हैं तो गाय को दो रोटी खिलाएं। इससे जिस महिला ने खाना बनाया है या जो महिला गाय को खाना खिला रही है उस महिला के ससुराल पक्ष को और मायके पक्ष दोनों को इसका भाग प्राप्त होता है। महिला के मायके और ससुराल दोनों जगह के पितरों को इसका फल प्राप्त होता है। इसलिए श्राद्ध पक्ष में गाय को रोटी या पूड़ी जो भी आपके घर में बना है वो अवश्य खिलाना चाहिए। इससे हमारे पितरों को भोजन का भाग प्राप्त होता है, उन्हें तृप्ति मिलती है और वे प्रसन्न होकर हमें आशीर्वाद देकर जाते हैं। वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही कमेंट में हर हर महादेव लिखें।